नमासकार चलिए सुनते हैं सुदरसंजी की लिखी कहानी आसिरवाद लाजवन्ती के यहां कई पुत्र पैदा हुए मगर सब के सब बच्पन ही में मर गए आखरी पुत्र हेमराज उसके जीवन का सहारा था उसका मुदे करवा पहले बच्चों की मौत का गम भूल जाती थी यद्यफेमराज का रंग रूप साधारड देहाती बाल को कसा ही था मगर लाजवन्ती उसे सबसे सुन्दर समझती थी मात्रवाजसर ने आखों को धोके में डाल दिया था लाजवन्ती को उसकी इतनी चिंता थी कि दिन रात उसे च्छाती से लगाए फिरती थी मानो वा कोई दीपक हो जिसे भुजाने के लिए हवा के तेज्जों के बार बार आक्रमण कर रहे हूँ वा उसे चिपा चिपा कर रखती थी काई उसे किसी की नजर ना लग जाए गाउ के लड़के खेतों में खेलते फिरते हैं मगर लाजवन्ती हेमराज को घर से बाहर ना निकलने देती थी और कभी निकल भी जाता तो घबरा कर ढूंडने लग जाती थी गाउ के इस्तरिया कहती हमारे भी तो लड़के हैं तो जरासी बात पे यूँ पागल क्यों हो जाती है लाजवन्ती या सुनती तो उसकी आँखों में आसु लहराने लगते भरा एहुए स्वर में उत्तर देती क्या कहूं मेरा जी डर जाता है इस समय उसे अपने मरे हुए पुत्र याद आ जाते थी मगर इतना साधान रहने पर भी हेमराज बुरी नजर से ना भस्तका प्राता कालता लाजवन्ती दूद्दू रहे थी इतने में हेमराज जागा और मुँ फुला कर बोला मा आवाज में उदासी थी लाजवन्ती के हाँ से भरतन गिर गया दौड़ती हुई हेमराज के पास महूँची और प्यार से उसके सिर पर हाँठ फेर कर बोली क्यों हेम? क्या है बेटा? घबराया हुआ क्यों है तू? इस तरह क्यों बोलता है तू? हेमराज रुक रुक कर बोला सिर में दर्द होता है, बहुत दर्द होता है, भाद साधारण थी, लेकिन लाजवन्ती का नारी हिर्दे काप गया यही रित्थी जब उसका पहला पुत्र मदन मरा था वा भी इसी तरह बीमार हुआ था लाजवन्ती को अपने पहरों के नीचे से धर्ती खिसकती सी मालूम होने लगी जिस तरह विद्धार्ती एक बार फेल होकर दूसरी बार परिच्छा में बैठने से घबराता है उसी प्रकार हेमराज के सिर्दर्द से लाजवन्ती ब्याकुल हो गई गाउं में दुरगादास वैद अच्छे अन्भवी बैद थे लोग उन्हें लुकमान समझते थे सैकड़ो रोगी उनके हाथों से सर्ष्थ होते थे आसपास के गाउं में भी उनका बड़ा नाम था लाजवन्ती उड़ती हुई उनके पास पहुँची बैजी बैठे हुए एक पुराना सापताहिक समाचार पत्र पड़ रहे थे लाजवन्ती को देखते ही उन्होंने पत्र हाथ से रख दिया और आखों से एनक उतार कर बोले क्यों वेटी क्या बात है लाजवन्ती चिंतिस सी होकर उत्तर दिया हें बीमार है वैद जी ने सान भूत के साथ पूचा कब से आज ही से कहता है सिर में दर्द है बुखार तो नहीं है मालूम तो नहीं होता आप चलकर देख लेते तो अच्छा होता वैद जी का मनोरत सिध्ध हो गया उन्होंने जल्दी से कपड़े बदले और लाजवन्ती के साथ हो लिया जाकर देखा तो हें राजबुखार में बेसुत पड़ा था वैद जी ने नाड़ी देखी माथे पर हाथ रखा और फिर कहा चिंता की कोई बात नहीं है दवा दिये देता हूँ बुखार उतर जाएगा लाजवन्ती के डूबे हुए हिरदे को सहारा मिल गया उसने दुपटे के आचल से अठन्नी निकाली और वैद जी को भेट कर दी बैद जी ने मुझे नहीं परन्त किसी ने अपना असर नहीं दिखाया लाजवन्ती की चिंता बढ़ने लगी वा रात रात बर उसके सिराने बैटी रहती थी लोग आते और धीरत देकर चले जाते थे किंदो लाजवन्ती का मन उनकी बातों की ओर ना दोड़ता था वह डरी डरी रहती और अपने मन की पूरी सक्ती से हेम की सेवा में लगी रहती थी एक दिन उसने वैद से पुछा हकीम जी आखिर क्या बात है जो ये बुकार उतरने का नाम नहीं लेता वैद जी ने उतर दिया मियादी बुकार है लाजवन्ती चोग पुड़ी उसने तड़प कर पूछा मियादी बुकार क्या वैद जी ने कहा हा मियादी बुकार अपनी मियाद पूरी करके ही उतरेगा पर कब तक उतरेगा 21 दिन उतरेगा इससे पहले नहीं उतर सकता आज 11 दिन हो गए है बस 10 दिन और रह गए है किसी तरह ये दिन निकाल लो भगवान भला करेगा लाजवन्ती का माथा ठनका हिचकिचाते हुए पूछा कोई अंदेशा तो नहीं सससच बता दीजिए वैद जी थोड़ी देर चुप रहे इस समय वे सोच रहते कि उसे सससच बताएं या ना बताएं फिर बोले देखो बुखार सकता है हानकारग भी हो सकता है मेरी सम्मत में हेम के पिता को बुलावा लो लाजवन्ती सहम गई रेत के अस्थनों को मीठे जल की नदी समझ कर जब हरण पास पहुँच कर देखता है कि नदी अभी तक उतनी ही दूर है तो जो दसा उसके मन की होती है वही दसा इस समय लाजवन्ती की हुई उसे आसा नहीं निश्चे हो गया था कि हेम एकाद दिन में ठीक हो जाएगा उसी तरह खेलता फिरेगा उसी तरह नाजता फिरेगा मा देखेगी खुस होगी लोग बधाईया देंगे मगर बैद की बात सुनकर उसका दिल बैट गया उसका पती रामलाल सचदेव मुलतान में नौकर था उसने उसे पत्र लिखा वह तीसरे दिन पहुँच गया लाज दुगनी सावधानी से होने लगा यहां तक कि दस दिन और बीद गये अब 21 दिन सिर पर था लाजवंती और रामलाल दोनों घबरा गये हिम की दे अभी तक आग की तरह तप रही थी सोचने लगे क्या बुखार एका एक उत्रेगा वैद ने आकर नाड़ी देखी तो घबरा कर बोले आज की राद बड़ी भयानक है सावधान रहना बुखार एका एक उत्रेगा लाजवंती और रामलाल दोनों के प्राण सूख गये वैद के सब्द किसी आने वाले भय की पूर्व सूचना थे रामलाल दवाएं समाल कर बेटे के सिराहने बैट गए परन्तु लाजवंती के हिर्दे को कलना थी उसने संद्य समय थाल में घी के दीपक जलाए और मंदिर की ओर चली इस समय उसे आसा अपनी पूरी जीवन सामगरी के साथ सामने नाच करती हुई दिखाई दी लाजवंती अनने भाव से मंदिर में पहुची और देवी के सामने गिर कर धेर तक रोती रही अब ठक कर उसने सिर उठाया तो उसका मुकमंडल सान्थ था जैसे तूफान के बाद समुद्र सान्थ हो जाता है उसको ऐसा मालूम हुआ जैसे कोई दिब्ब सक्ति उसके कानों में कह रही है कि तूने आसू बहा कर देवी के पास आड़ हिर्दे को पिगला दिया है परन्त उसने इतने ही पर संतोस ना किया मातर इसने ने भै को चलम सीमा पर पहुँचा दिया था लाजवन्ती ने देवी की आरती उतारी फूल चड़ाए मंदिर की परिक्रमा की और प्रेम के बोज से कापते हुए स्वर से मानता मानी कि देवी माता मेरा हेम बज जाए तो मैं तीर थे आत्रा करूंगी ये मानता मानने के बाद लाजवन्ती को ऐसा जान पड़ा जैसे उसके दिल पर से किसी ने कोई बोज हटा लिया है जैसे उसका संका टल गया है जैसे उसने देवताओं को खुश कर लिया है उसे निश्चे हो गया कि अब हेम को कोई भय नहीं है लाटी तो उसके पाव भूम पर ना पड़ते थे उसके हेदे समुद में आनंद की तरंगें उठ रही थी उड़ती हुई घर पहुँची तो उसके पती ने कहा लो बदाई हो तुमारा परिश्रम सफल होने को है बुखार धीरे धीरे उतर रहा है लाजवन्ती के मुख पर प्रसन्नता थी और नेत्रों में आसा की जलक जूमती हुई बोली अब हेम को कोई डर नहीं है मैं तीर्द्यार्त्रा की मानता मानाई हूँ रामलाल ने तीर्देहरत्रा के खर्च का अनमान किया तो हुर्दे बैठ गया परन्तु पुत्रिसने ने इस चिंता को देर तक न ठहर ने दिया उसने बादलों से निकलते हुए चंद्रमा के समान मुस्कुरा कर उत्तर दिया अच्छा किया रुपहे का क्या है हाथ की मैल आता है चला जाता है परमेश्वर ने एकलाल दिया है वा जीता रहे यही हमारी दवलत है लाजवन्ती ने स्वामी को सुला दिया और आप रादभर जागती रही उसके हिर्दे पर ब्रह्मानन की मस्ति चा रही थी प्रभात हुआ तो हेम का बुखार उतर गया था लाजवन्ती के मुकमंडल से प्रसनता टपक रही थी जैसे संध्या के समय गवों के अस्तनों से दूद की बूंदे टपकने लगती है वैद जी ने आकर देखा तो उनका मुकमंडल भी चमक उठा अभिमान से सिर उठा कर बोले अब कोई चिंता नहीं तुमारा बच्चा बच गया है लाजवन्ती ने हेम की देपर हाथ फेरते हुए कहा क्या से क्या हो गया है वैद जी ने लाजवन्ती की ओर देखा और रामलाल से बोले या सब इसी के परिश्रम का फल है लाजवन्ती ने उत्तर दिया देवी माता की किरपा है अत्वा आपकी दवा के प्रभाव का फल है मैंने क्या किया है जो मेरे परिश्रम का फल है मैं तुमें दूसरी सावित्री समझता हूँ उसने मरे हुए पति को जिलाया था तुमने पुत्र को मृत्य के मूँ से निकाला है तुम यद दिन रात एक ना कर देती तो हेम का बचना सर्वता असंभ हो था ये सब तुम्हारी मेहंतों का फल है भगवान प्रसन हो गया बच्चा बच्चा नहीं दूसरी बाहर पैदा हुआ है रामलाल के ओटों पर मुश्कुराहाट थी आँखों में चमक इसके साथवे दिन वा अपनी नौकरी पर चले गए और कहते गए कि तीर्थे आत्रा की तैयारी करो तीन महीने बीद गए लाजवंती तीर्थे आत्रा के लिए तैयार हुई अब उसके मुख पर फिर वही आभाती आँखों में फिर वही चमक दिल में फिर वही खुसी हीम आंगन में इस प्रकार चहकता फिरता था जैसे फूलों पर बुलबुल चहकती है लाजवन्ती उसे देखती तो फूली न समाती थी तीर्द्यात्रा से पहले की रात को उनके आंगन में सारा गाउं इकठा हो रहा था जांजे और करताले बज रही थी धोलक की थाब गूंज रही थी इस्त्रियां गाती थी बजाती थी सोर मचाती थी दूसरी तरफ कहीं पूनिया बन रही थी कहीं हलुआ उसकी सुगन से दिमाग तर हुए जाते थे लाजवन्ती इधर से उधर और उधर से इधर आ जा रही थी मानो उसके यहां बया हो एक और निचिनते सादू सुलपे के दम लगा कर गाओं की हवा को सुद्ध कर रहे थे उनकी और गाओं के लोग इस तरह देखते थे जैसे किसान तैसिलदार की और देखते हैं आखों में सद्धा भाव के अस्थान पर भाया और आतं की मात्रा कहीं अधिक थी लाजवन्ती से कोई मैदा मांगता था कोई घी कोई कहता था हलवाई खांड के लिए छिल्ला रहा है कोई पूचता था हमचुर का बरतन कहां है कोई और समय होता तो लाजवन्ती घबरा जाती पर इस समय उसके मुख पर जरा घबरा हट ना थी सोचती थी कैसा सवभाग गय जो या दिन मिला आज घबरा हट कैसी परंद सारा गाउप्रसन नो या बात ना थी महीं इस्तिरियों में बैठी हुई एक बूड़े इस्ति असीम दुख में डूबी हुई थी वह लाजवन्ती की पडोशिन हरो थी अत्यां दुख के कारण उसके कंड से आवाज ना निकलती थी नगर होता तो वो इस उस्सों में कभी समलित ना होती मगर गाओं की बात थी ना आती तो उगलियां उठने लगती आनन्द में हास परिहास के बीच में उसका मस्तिस्क दुख और सोक के कारण ऐसे खौल रहा था जैसे ठंडे समुद में गरम जल का इस्तिरोत उबल रहा हो वास्तिरोत बाकी समुद से कितना परे कितना अलग होता है इसी तरह रात के चार बच गए लोग खापी कर आराम करने लगे जो बचा रहा वा गरीवों में बाड़ दिया गया लाजवन्ती ने लोगों को विदा किया और चलने की तयारी में लगी उसने एक टीन के बक्स में जरूरी कपड़े रखे एक बिस्तर तयार किया कंट में लाल रंग की सूती माला पहनी माथे पर चंधन का लेब किया गव पडोशिन को सौपी और उससे बार बार कहा इसका पूरा पूरा ध्यान लखना जा रही हूँ मगर मेरा मन अपनी गव में रहेगा सैसा किसी के सिस्की भरने की आवास सुनाए दी लाजवन्ती के कान खड़े हो गए उसने चारो तरब देखा मगर कोई दिखाई ना दिया इस समय सारा गाह सुक सपन में अचेत पड़ा था या सिस्की भरने वाला कौन है या सोचकर लाजवन्ती हैरान रहे गई वा आंगन में निकल आई और ध्यान से सुनने लगी सिस्की की आवाद फिर सुनाए दी लाजवन्ती चट पर चड़ गई और पडोशन के आंगन में जुक कर जोर से बोली मा हरो कुछ देर तक सननाटा रहा फिर एक चारपाई से उत्तर मिला कौन है लाजवन्ती आवाज में आसू मिले हुए थे लाजवन्ती जल्दी से नीचे उतर गई और हरो के पास पहुँच कर बोली मा क्या बात है तू रो क्यों रही है हरो सचमुच रो रही थी परन्तु अपना दुख लाजवन्ती के सामने कहते हुए उसके नारी दर्ब को बटा लगता था इसलिए अपनी वास्त्वी कवस्ता को छिपाती हुई बोली कुछ बात नहीं तो रो क्यों रही हो हरो के रुके हुए आसुओं का बान तूट गया उसका दुखी हिर्दे सहानभूत की एक चोट को भी सहन नहीं कर सका वा सिस्कियां भर-भर कर रोने लगी लाजवन्ती ने फिर पूछा मा बात क्या है जो तू इस समय रो रही है मैं तेरी पढोशिन हू मुझसे ना चुपा हरो ने कुछ उत्तर ना दिया वा सोच रही थी कि इसे बताऊं या ना बताऊं प्रभात हो चला था कुछ-कुछ प्रकास निकलाया था लाजवन्ती चलने के लिए आतुर हो रही थी मगर हरो को क्या दुख है या जाने बिना चले जाना उसके लिए कठिन था उसने तीसरी बार फिर पूछा मा बता दो ना तुमें क्या दुख है हरो ने दुखी होकर कहा क्या तुम उसे दूर कर दोगी हो सका तो दूर कर दूँगी ये असंभव है बेटी संसार में असंभव कोई बात नहीं भगवान सब कुछ कर सकता है हरो थोड़ी देर तक चुप रही फिर धीरे से बोली बेटी का दुख खा रहा है रात रात भर रोती रहती हूं जाने या नाव कैसे पार लगेगी ये क्यों उसके ब्याका खर्च तो हुमारे जेट ने देना मंजूर कर लिया है ऐसे भाग होते तो रोना काहे का था लाजवन्ती ने अकुला कर पूछा तो क्या या जूट है बिल्कुल जूट भी नहीं उसने दो सो रुपाए के गहने बनवा दिये हैं मगर मिठाई आज का प्रबंद नहीं किया अब चिंताया है कि बारात आएगी तो उसके सामने क्या धरूंगी बराती मिठाई मांगेंगे पूरिया मांगेंगे हल्वा मांगेंगे यहा सूखे सत्तु खिलाने की भी हिम्मत नहीं यही सोच सोच कर सूखती जाती हूँ लाजवन्ती ने कुछ सोच कर उत्तर दिया क्या गाँ के लोग एक निर्धन ब्रामणी की कन्या का बयाह नहीं कर सकते और या उनकी दयाना होगी यह तो धर्म होगा हरों की आखें बहराई वो इस समय निर्धन थी परंत कभी उसने अच्छे दिन भी देखे थे लाजवन्ती के प्रस्ताहों से उसे अत्यांत दुख हुआ जैसे नया नया भिखारी गालिया सुनकर पिर्थ्वी में गड़ जाता है उसने धीरे से कहा बेटी या अपमान ना देखा जाएगा परंत इस तरह तो गाउं भर की ना कर जाएगी मा हरोंने बात काट कर कहा मैं भी तो इसे सहन ना कर सकूंगी किसी के सामने हाथ पहलाना बुरा है तो क्या करोगी कन्या कुमारी रखोगी भगवान की यही इच्छा है तो मेरा क्या बस है कहीं निकल जाओंगी ना कोई देखेगा ना बात करेगा लाजवन्ती ब्रामडी की करुणा जनक अवस्ता देखकर काप गई उसे ऐसा मालूम हुआ जैसे कोई कह रहा है कि अगर या हो गया तो इस स्वर का कोप गाउं भर को जला कर खाक कर देगा लाजवन्ती अपने आपको भूल गई उसका हेड़े दुख से पानी पानी हो गया उसने जोस से कहा चिंता ना करो तुमारा या संकट मैं दूर कर दूंगी तेरी बेटी का ब्याह होगा और बरात के लोगों को मिठाई मिलेगी तेरी बेटी तेरी ही बेटी नहीं मेरी भी बेटी है हरोंने वा सुना जिसकी उसे इच्छा थी परंतु आसाना थी उसके नेत्रों में कृत्यगता के आँसु चलकने लगे लाजवन्ती तीर्थयात्रा के लिए आधीर हो रही थी वा सोचती थी हरी द्वार, मतुरा, ब्रंदावन के मंदिरों को देखकर हिर्दय कली की तरह खिल जाएगा मगर जो आनन्त उसे इस समय प्राप्त हुआ वा उस कल्पित आनन्त की अपेच्छा काई अधिक बढ़ चड़ कर था वा दाउडती हुई अपने घर गई और संदूग से 200 रुपए लाकर हरों के सामने धेर कर दिये या रुपए जमा करते समय वा प्रसन्नुई थी पर उन्हें देते समय उससे भी अधिक प्रसन्नुई जो सुक्त्याग में है वा ग्राण में कहां लाजवन्ती के तीर्थ्यात्रा का विचार छोड़ देने पर सारे गाउं में आकसी लग गई लोग कहते थे लाजवन्ती ने बहुत बुरा किया देवी माता का क्रोध उसे नश्ट कर देगा इस्तिरिया कहती थी कि सेखी पर रात को रजजगा किया था 67 रुपए खर्च हो गए अब घर में बैट गई है नहीं जाना था तो इस दिखावे की क्या हो सकता थी कोई कहती थी देवी देवताओं के साथ यहां सी मजाख अच्छा नहीं ले देकर एक लड़का है उसकी खैर मनाए जो भूड़ी थी वे माला की गुर्यां फेरते फेरते बोली कल जुक का पहरा है जो ना हो जाए सो थोड़ा ऐसा तो आज तक नहीं सुनाता आज तक सुनते थे आदमी आदमी से बात करके बदल जाता है अब तो देवताओं से बात करके भी बदलने लगे पर असली बेद का किसी को भी पता ना था धीरे धीरे या बाते लाजवन्ती के कानों तक भी जा पहुची पहले तो उसने उनकी कुछ परवाह नहीं की एक कान से सुना दूसरे कान से निकाल दिया परन जब सब ओर से यही चर्चा और यही बाते सुनी तो उसका चित्वी डामा डोल होने लगा हावा ने जख्कड का रूप धारण कर लिया था अब मुसाफिर घबराने लगा अब उसका मन डोलने लगा लाजवन्ती सोचती थी मैंने बुरा क्या किया एक गरीब ब्रामडी की बेटी के बिवा में सहायता देना क्या देवी को पसंद नहीं और मैंने तीरत यात्रा का विचार छोड़ नहीं दिया केवल कुछ काल के लिए अस्थगित किया है इस पर देवी देवता गुसा क्यों होने लगे मगर दूसरा विचार उड़ता कि मैंने सचमुझ भूल की देवी देवताओं की बेट किसी आदमी को देना अपराद नहीं तो और क्या है या विचार आते ही उसका कलेजा काम जाता और हेम के विशे में भयानक संसे उत्पन होने लग जाते संसार बुराईयों पर पच्टाता है लाजवन्ती भलाई पर पच्टा रही थी दिन का चैन उड़ गया रात की नीन धराम हो गई उसे वहाम हो गया कि अब हेम की कुसल नहीं उसे खेलता देखती तो उसके हिर्दय पर कटारियां चल जाती थी बुरे बुरे विचार आते थे जी डरता था हिमत कापती थी इसी तरह कई दिन बीद गए गाउं में चाहल पहल दिखाई देने लगी हलवाई की दुकान पर मिठाईयां तयार होने लगी गाउं की कुमारी कन्याओं के हातों में मेंधी रची हुई थी रात के बारा बारा बजे तक हरो की चत पर ढोलक बजती रहती और इस्तिरियों के दिहाती गीतों से सारा गाउं गूंचता रहता एक वाद दिन था जब लाजवन्ती प्रसन थी और हरो दुकी थी आज हरो के यहां चाहल पहल थी मगर लाजवन्ती के यहां उदासी बरस रही थी समय के फेर ने काया पलट कर दी थी रात का समय था मंदिर में घंटे बज रहे थे लाजवन्ती ने पूजा का थाल उठाया और पूजा के लिए चली मगर दर्वाजे पर पहुँचकर पाउ रुक गए उसे ऐसा प्रतीत हुआ मानो देवी की मूर्ती उसे दंडेने के लिए नेत्रलाल किये खड़ी है लाजवन्ती का कलेजा धड़कने लगा वा डर कर दर्वाजे पर बैट गई और रोने लगी जिस परकार दुरबल विद्धार्ती को परिच्छा के कमरे में जाने का सहस नहीं होता पाउ आगे रखता है दिल पीछे रह जाता है सैसा उसे प्रतीत हुआ जैसे कोई प्रात्ना कर रहा है लाजवन्ती का रोम रोम कान बन गया उसे निश्चे हो गया कि इस प्रातना का अवस्सी उसके साथ संबंध है और वा गलती पर ना थी कोई कह रहा था देवी माता उसे सदा सुहागिन बनाओ उसके बेटे को चिरंजीव रखो उसने एक असहाय ब्रामडी का मान रखा है तुम उसको इसका फल दो उसके बेटे और पदि का बाल भी बाका नहो या एक बूड़ी ब्रामडी की प्रातना है इसे सुनो और स्विकार करो जिस तरह उसने मेरा कलेजा ठंडा किया है उसी तरह उसका भी कलेजा ठंडा रखो ये ब्रामडी हरो थी लाजवन्ती के रोम रोम में हर्स की लाहर दोड़ गई उसके सारे संधें धुएं के बादलों की तरह तितर बितर हो गए वा रोते हुए आगे बढ़ी और बूड़ी ब्रामडी के फैरों से लिपड़ गई रात को सौपन में वा फिर देवी सम्मुक थी एका एक देवी की मूर्ती ने अपने सिंगासन से नीचे उतर कर लाजवन्ती को गले से लगा लिया और कहा तुने एक गरीब की सेवा की है अर्थात मेरी सेवा की है मैं तुझ से खुस हूँ तेरे काम से खुस हूँ लोग तीर थे आत्रा करते हैं तुने महा तीर थे आत्रा की है सेवा तीर थे आत्रा से बढ़कर है लाजवन्ती की आँख खुल गई इस समय उसे ऐसी प्रसन्नता प्राप्त हुई जैसे आज तक कभी न हुई थी आज उसने पूजा का रहा से पा लिया था धन्यवाद अभी आप सुन रहे थे सुदर्सन्जी की लिखी कहानी आसिरवाद